किसी ने बड़े कमाल की बात कही है, कि भगवान मंदिर को नहीं, मनुश्य के हृदय को पसंद करते हैं, क्योंकि मंदिर में इंसान की चलती है, और हृदय में भगवान की। एक तरीके से लाइफ में frustrated था, उस इंसान की आदिती है थी कि भगवान को नहीं मानता था, कभी पूजा पाठ में यकीन नहीं रखता था, विश्वास नहीं रखता था, बहुत हालत जब उसकी खस्ता होने लगी, दोस्तों से उसने सलाह लेना शुरू किया कि क्या करूँ, तो एक दोस्त ने का कि भाई बुरा मत मानना, तुम भगवान को नहीं मानते हो, लेकिन मेरी सलाह मानो, और भगवान श्री कृष्ण की पूजा करना शुरू कर दो, तुम्हारी जंदगी में changes आना शुरू होंगे, positivity आएगी, सकारात्मक्त आएगी, उस व्यक्ति ने तब पूजा करने में कौन सा घाटा है, करनी चाहिए, तो यही डिसाइड करके अगले दिन बाजार गया और भगवान श्री कृष्ण की एक मुर्ती सुन्दर सी मुर्ती खरीद के लिए है, घर में लाकर के विधिवत तरीके से उसने स्थापना की पूजा पाठ करना शुरू क फिर अगले दिन पूजा करता तो थोड़ा क्रोध में करता कि यह क्या हो रहा है, माने नहीं रहे हो मेरी बात, दो साल तक उसने यह सब किया, लेकिन जिन्दगी में चेंज नहीं आया, जो चल रही थी वैसी चल रही थी, फिर एक दूसरे दोस्त के पास गया तो उसने सला जादी की भाई, भगवान श्री कृष्ण की पूजा बंद करो, और काली मा की पूजा शुरू करो, काली मा की मूर्ती खरीदो, महाँ पूजा करना शुरू करो, तुम्हें देखना चेंजेस आएंगे लाइफ में, तो उसको लागी दूसरे दोस्त की सला भी मान लेते हैं वो बाजार से कालीमा की मुर्टी लिया आया भगवान श्री कृष्न की जो मुर्ती थी उसने उपर जहां वो पूजा करता था उसके उपर एक टान थेल मीरा थी वहाँ पर रख दी कालीमा की मुर्ती की विधिवत रूप से स्थाप ना कर दी उनकी पूजा करने लग गया दो तीन महीने चार महीने तक पूजा करता रहा है चेंजिस नहीं आ रहे थे उसने सोचा क्या हो रहा है मेरी लाइफ में फिर एक दिन उसके मन में ख्याल आया कि ये जो मैं काली मा को अगर बत्ती लगाता हूँ धूब बत्ती लगाता हूँ ये जो धूआ उपर जाता है ये भगवान श्री कृष्ण भी तो सूंगते होंगे एक काम करता हूँ कपड़े से उनका मुह बांदे तो तो उसने बच्चे को आवाज दी कपड़ा मंगवाया सीड़ी मंगवाई उपर चढ़ा और जैसे ही भगवान श्री कृष्ण की मुर्ती का मुह बांधने वाला था भगवान ने उसका हाथ पकड़ लिया आदमी डर गया चौंक गया किनल लगा भगवान आप प्रकट हो गए दो साल से पूजा कर रहा था आप आई नहीं आज अचानक कैसे भगवान श्री कृष्ण ने कहा आज मैं अचानक इसलिए आया क्यूंकि आज तुमने माना कि मैं हूँ अब तक तुम बस मुर्ती की पूजा कर रहे थे आज तुम्हें लगा कि उपर भगवान बैठे है वो ये धुआ जो है सूंगते होंगे उन तक पहुंचता हो और ने दिक्कत होती होगी तो इसलिए तुम मेरा मूँ बांधने वाले थे तुम्हें जैसे ही विश्वास हुआ कि मैं हूँ वैसे ही मैंने दर्शन दे दिया कहानी बहुत छोटी है लेकिन ये मज़दार सी कहानी लाइफ में एक बड़ा मेसेज देती है भाव बस्य भगवान जब आपकी भावना मन से जब आपके अंदर वो भाव आ जाते हैं कि मैं भगवान को मानता हूँ उनसे सब कुछ चाहता हूँ उन्ही की आराधना करता हूँ प्रार्थना करता हूँ तो वो जरूर प्रगट होते हैं लेकिन अगर आप सिर्फ मुर्ती मान करके पूजा करते रहेंगे भाव नहीं रहेगा तो आपकी लाइफ में उपर वाला भी मदद नहीं करेगा इसलिए कहते हैं कि जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी भाव बस से भगवान भावना जो है वो जागरित कीजिए उपर वाला आपकी जरूर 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 मदद करेगा एक बार फिर से वही बात जो अकसर आपसे कहता हूँ उपर वाले के आशिरवात के साथ अपनी सची मेहनत के साथ और अपनों के प्यार के साथ कर दिखाओ को जैसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा